हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका दोस्त सत्यवान। दोस्तों आप देख रहे हो आपका अपना यूट्यूब चैनल सत्यवान सरावत सर। दोस्तों आज फिर हाजिर हूं एक नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है नीति आयोग। नीति आयोग, देखिए नीति आयोग के बारे में जानते हैं क्या कुछ है। छोटा टॉपिक है लेकिन इम्पोर्टेंट टॉपिक है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी वीडियो समय समय पर आपको मिलती रहे। देखिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। नीति आयोग, सबसे पहले हम इसकी फुल फॉर्म जानते हैं। नीति की क्या है। N for national institution transforming India और आयोग, ठीक है। नीति, नीति की ये होगी फुल फॉर्म और आयोग ये, ठीक है। नेशनल इंस्टीट्यूशन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, ठीक है। इसका हिंदी में रूपांतरण होगा राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान आयोग। ये है नीति आयोग। ये आयोग, इस आयोग ने किसकी जगह ली है? इस आयोग ने जगह ली है योजना आयोग की। योजना आयोग, प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन की जगह है यह बनाया गया है। पहले योजना आयोग होता था, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसको क्या कर दिया, नीति आयोग। इसकी स्थापना कब की गई थी दोस्तों? एक जनवरी 2015, एक जनवरी 2015 ये इसकी स्थापना है। देखिए इसका पदेन अध्यक्ष कौन होता है? नीति का, नीति आयोग का पीएम पदेन अध्यक्ष होता है। कौन होता है? प्रधानमंत्री, भारत का प्रधानमंत्री नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है। और उपाध्यक्ष की नियुक्ति पीएम द्वारा की जाती है। जो इसका उपा, उपाध्यक्ष होता है तो वो कौन, कौन होता है? उसकी, जिसकी नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। एक बात और याद रखनी है आपने, यह कैसी संस्था है? यह संस्था कैसी है? संस्था कैसी है का मतलब इसे संवैधानिक दर्जा दिया गया है या नहीं? दोस्तों यह संवैधानिक नहीं है, यानी कि वैधानिक दर्जा इसे नहीं दिया गया। इसका संविधान में कोई जिक्र नहीं है और न ही योजना आयोग का था, ठीक है। बात देखिए उपाध्यक्ष का दर्जा, उपाध्यक्ष का दर्जा किसके समान होता है? केंद्र सरकार के कैबिनेट मंत्री के बराबर। जो केंद्र सरकार के में कैबिनेट मंत्री होते हैं उसके बराबर इसका उपाध्यक्ष समझा जाता है। और इसका कार्यकाल कोई निश्चित नहीं है, इसका निश्चित कार्यकाल नहीं है। अरविंद अरविंद पनगड़िया को इसके, इसका पहला अध्यक्ष बनाया गया था, लेकिन वर्तमान में अध्यक्ष है इसके राजीव कुमार। कौन है इसके? राजीव कुमार। नीति आयोग के सदस्य, देखिए नीति आयोग के में कौन-कौन सदस्य होते हैं शामिल। फर्स्ट, स्थायी सदस्य या पूर्णकालिक सदस्य बोल सकते हैं। स्थायी या पूर्णकालिक जो पूरे समय के लिए रहते हैं, इनकी संख्या पाँच होती है। दोस्तों ये इम्पोर्टेंट है कि इनकी संख्या ज़रूर पूछी जा सकती है। इनकी संख्या स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी होती है? पाँच वर्ष, ओ सॉरी पाँच। देखिए कौन कौन थे, कौन कौन है इसके स्थायी सदस्य? विवेक देवराय, वी के सारस्वत, प्रो रमेश चंद्र और वी के पाल, ये हैं इसके स्थायी सदस्य। सदस्यों की नियुक्ति कौन करते, किसके द्वारा? पहले भी ऊपर भी बता चुका हूँ, प्रधानमंत्री द्वारा की जा सकती है इसके सदस्यों और उपाध्यक्ष की। इनका कार्यकाल भी निश्चित नहीं है तथा इनका दर्जा भारत सरकार के राज्य मंत्री के बराबर होता है। जो ये स्थायी सदस्य या पूर्णकालिक सदस्य होते हैं, इनका दर्जा किसके, जो भारत सरकार के राज्य मंत्री है उनके इक्वल, और उपाध्यक्ष का किसके समान होता है? कैबिनेट मंत्री के। किसके? कैबिनेट मंत्री के बराबर उपाध्यक्ष और राज्य मंत्री के बराबर ये स्थायी सदस्य। फिर होते हैं इसके पदेन सदस्य। नेक्स्ट देखते हैं पदेन सदस्य। देखिए पदेन सदस्यों की संख्या चार होती है। स्थायी सदस्य जो पूर्णकालिक है उनकी संख्या कितनी? पाँच, और पदेन सदस्यों की संख्या कितनी? चार। इसमें ये कौन कौन होते हैं? गृह मंत्री, वित्त मंत्री, रेल मंत्री और कृषि मंत्री। ये चार मंत्री इसके पदेन सदस्य होते हैं। फिर बात करते हैं विशेष आमंत्रित सदस्य, इनकी संख्या तीन होती है। देखिए बिल्कुल इजी है, स्थायी सदस्य पाँच, पदेन सदस्य चार और विशेष आमंत्रित सदस्य तीन। ये घटते क्रम में है, पाँच चार तीन। ये कौन होते हैं जो आमंत्रित किए जाते हैं? इसमें होगा परिवहन मंत्री, भारत सरकार का परिवहन मंत्री, सामाजिक न्याय व आधारिक अधिकारिता मंत्री और मानव संसाधन विकास मंत्री, यानी कि H R D M, H R D minister. ठीक है, ये इसके आमंत्रित सदस्यों में होंगे।
फिर बात करते हैं अस्थायी सदस्यों की। अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी होती है? दो। जैसा कि दोस्तों मैंने बताया था भाई ये घटते क्रम में चल रहे हैं, यानी कि अवरोही क्रम में। पांच सदस्य इसके स्थायी जो पूर्णकालिक थे, चार पदेन, तीन आमंत्रित और दो संख दो संख्या होती है अस्थायी सदस्यों की। अस्थायी सदस्यों की संख्या दो होती है। कौन से होते हुए? विश्वविद्यालय या अनुसंधान संगठन से जुड़े हुए व्यक्ति को पीएम द्वारा अस्थायी सदस्य के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। एक बात आपने याद रखनी है, अब तक किसी भी व्यक्ति को नियुक्त नहीं किया गया है। अस्थायी सदस्य अब तक किसी भी व्यक्ति को नियुक्त नहीं किया गया है। ये बात आपने याद रखनी है, ये पूछी जा सकती है। मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ, भारतीय प्रशासनिक सेवा का अधिकारी इस पद पर नियुक्त किया जाता है। इसका कार्यकाल निश्चित नहीं होता। देखिए अब बात करते हैं दोस्तों अपनी इसकी गवर्निंग काउंसिल की। इसमें कौन होता है, इसकी जो गवर्निंग बॉडी होती है उसमें कौन कौन शामिल है। पहले नीति आयोग का अध्यक्ष, इसका भी अध्यक्ष होता है। उपाध्यक्ष, इसका नीति आयोग का उपाध्यक्ष होता है। नीति आयोग के सभी सदस्य इसके भी सदस्य होते हैं। उनतीस राज्यों के सीएम, दिल्ली और पांडिचेरी के सीएम, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह के उपराज्यपाल भी सदस्य के रूप में शामिल होते हैं। ये बात आपको याद रखनी है। सभी राज्यों के सीएम और दिल्ली दिल्ली के दो केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पांडिचेरी के भी सीएम और अंडमान निकोबार द्वीप समूह का उपराज्यपाल इसके इसमें शामिल होते हैं। एक बात आपने जो नोट करनी है वो ये है कि चार बार बैठक इस परिषद की हो चुकी है। पहली हुई थी फरवरी 2015 में और अंतिम हुई थी जून 2018 में। अब बात करते हैं दोस्तों नीति आयोग के कार्यों की। नीति आयोग क्या कार्य करता है? देखिए, सबसे पहला जो इसका कार्य है वो है संसाधनों के समुचित उपयोग हेतु आईटी का अधिकाधिक उपयोग करना।
सबसे पहला जो काम है इसका कार्य है वो है संसाधनों का उचित उपयोग हेतु आईटी का यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का अधिक से अधिक उपयोग करना। फिर सेकंड है सहकारी संघ यानी कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की स्थापना करना। फिर थर्ड है नीतियों के निर्माण में ग्रामीणों व दलितों का सहयोग सुनिश्चित करना। जो भी नीतियाँ बनती हैं उसमें ग्रामीण व दलितों का सहयोग होना जरूरी है। ये है इसके मेन इम्पोर्टेंट काम। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी है तो लाइक करना को और कुछ गलत है तो कमेंट करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू. हमारे चैनल पर इसी तरह बने रहिए और प्यार देते रहिए। Thank you.